प्रिय विद्यार्थियों, मैं Gurmit Singh, सह आचार्य हिंदी विभाग, राजकीय महाविद्यालय बूंदी। आज के मेरे ई व्याख्यान का विषय बीए प्रथम वर्ष हिंदी साहित्य प्रथम प्रश्न पत्र के अंतर्गत पाठ्य पुस्तक भक्ति काव्य में संकलित कवि महाकवि सूरदास से संबंधित है। यह प्रथम प्रश्न पत्र की द्वितीय इकाई है, जिसमें सूरदास, तुलसीदास, रसखान और मीरा यह चार कवि हैं। इससे पूर्व सूरदास से संबंधित पांच व्याख्यान प्रसारित किए जा चुके हैं। यह आज छठा व्याख्यान है, जिसके अंतर्गत पद संख्या पंद्रह, सोलह एवं सत्रह अर्थात कुल तीन पदों की व्याख्या की जाएगी। सर्वप्रथम पद संख्या पंद्रह उद्धव संदेश से संबंधित है। उद्धव को ब्रज भेजना। पहले हम इस पद का वाचन करेंगे, उसके बाद इसकी व्याख्या करेंगे। जदुपति जानी उद्धव रीति, जिहि प्रगट निज सखा कहियत करत भाव अनीति। विरह दुख जह नहीं नेकहूँ तह न उपजे प्रेम। रेख रूप न बरन जाके इहि धर्यो वह नेम। त्रिगुण त्रिगुण तन करि लखत हमको ब्रह्म मानत और। बिन गुण क्या पहुमी उधरे यह करत मन डोर। बिरस रस के मंत्र कहिए क्यों चले संसार। कछु कहत यह एक प्रगटत अति भर्यो अहंकार। प्रेम भजन नेकु याको जाई क्यों समुझाई। सूर प्रभु मन यह आनी ब्रजहि देव पठाई। यह पंद्रहवा पद उद्धव संदेश से संबंधित है। प्रस्तुत पद सूरदास वाले पाठ से लिया गया है। उद्धव निराकार ब्रह्म के उपासक थे, अर्थात निर्गुण भक्ति के वह उपासक थे। उन्हें ज्ञान का घमंड भी था। कृष्ण ने उनका घमंड दूर करने का यह उपाय सोचा कि इसे ब्रज भेज दूं। यह पद इसी संदर्भ में है।
जदुपति जानी उद्धव रीति, कृष्ण ने उद्धव का ढंग जान लिया कि यह जिहि प्रगट निज सखा कहियत करत भाव अनीति। कृष्ण ने उद्धव का ढंग जान लिया कि यह प्रकट रूप से तो मुझे अपना सखा मानता है, अर्थात मित्र मानता है, किंतु जैसा भाव मेरे प्रति रखता है वह नीति संगत नहीं है, मेरे प्रति यह अनीति करता है। विरह दुख जह नाहि नेकहूँ तह न उपजे प्रेम। जिसके भीतर किसी के विरह का थोड़ा भी दुख न हो, वहाँ उसके प्रति प्रेम का भाव नहीं हो सकता। यहाँ पर कृष्ण कह रहे हैं, रेख रूप न बर्न जाके इही धर्यो वह नेम। इस उद्धव ने उसकी उपासना का नियम निभाया है जिसकी कोई रेखा, रूप, रंग नहीं है, कोई पहचान नहीं है, कैसा भी आकार नहीं है। त्रिगुण तन करी लखत हमको ब्रह्म मानत और, यह मुझ कृष्ण को सगुण अवतार को त्रिगुणों से अधीन मानता है तथा ब्रह्म को मुझसे पृथक मानता है, अर्थात ये ब्रह्म किसी को और को मानता है। इसका ब्रह्म निर्गुण निराकार ब्रह्म प्रतीत होता है। बिना गुण क्यों पहुमी उधरे यह करत मन डोर। बिरस रस के मंत्र कहिए क्यों चले संसार। इस उद्धव के मन का ढंग यह है कि यह गुणों के बिना ही धरती को उघाड़ना चाहता है। बिना गुण क्यों पहुमी उधरे यह करत मन डोर। मसलन मन को किसी गुण का तो सहारा होना ही चाहिए। जिसमें रस नहीं, जो नीरस है, उसकी उपासना करने में कठिनाई होती है। बिरस रस के मंत्र कहिए क्यों चले संसार। यह ढंग व्यावहारिक नहीं है। रस पूर्ण के प्रति ही लगाव होता है, नीरस के प्रति नहीं। यह एक ब्रह्म के अतिरिक्त कुछ नहीं मानता और इसमें अहंकार भी बहुत है।
बिरस रस के मंत्र कहिए क्यों चले संसार, कछु कहत यह एक प्रगटत अति भर्यो अहंकार। हम मैं इसको कुछ कहता हूँ, लेकिन यह एक निर्गुण निराकार ब्रह्म की उपासना करता है और इसमें अत्यधिक अहंकार भी भरा हुआ है। अंतिम दो पंक्तियों में महाकवि सूरदास कहते हैं कि श्री कृष्ण ने अपने सखा उद्धव को समझाने के लिए, इसी बात को समझाने के लिए, प्रेम भजन नेकु याको जाई क्यों समुझाई, सूर प्रभु मन यह आनी ब्रजहि देव पठाई। इसमें प्रेम भजन तो थोड़ा भी नहीं है, इसलिए इसे समझाया भी नहीं जा सकता। सूरदास वर्णन करते हैं कि यह सोचकर कृष्ण ने मन ही मन में यह निश्चय किया कि इसे ब्रज भेज दूँ। ब्रज में जाकर गोपिकाओं का प्रेम देखकर यह प्रेम और भजन का महत्व समझ जाएगा। प्रस्तुत पद में ज्ञान का घमंड रखने वाले ब्रह्मोपासक उद्धव के बारे में कृष्ण के विचार प्रस्तुत किए गए हैं। सूर सगुण भक्त कृष्ण के भक्त हैं। उन्होंने इस पद के माध्यम से कई बातें स्पष्ट करनी चाहिए हैं। एक तो यह कि निराकार की उपासना में कठिनाई यह है कि ब्रह्म की कोई पहचान नहीं है। दूसरे, ज्ञान से प्रेमा भक्ति श्रेष्ठ है। भक्ति में एक आनंद है। आनंद के प्रति आकर्षण स्वाभाविक रूप से ही हो जाता है। अतः सगुण की भक्ति व्यवहारिक भी है। उद्धव को ब्रज कृष्ण ने एक विशेष उद्देश्य से भेजा था। वह यह कि उद्धव का ज्ञान का घमंड, गोपियों का अतिशय प्रेम भक्ति देखकर दूर हो जाएगा। भाषा में सांकेतिकता है, पद शैली है, वक्रोक्ति एवं अनुप्रास अलंकार है। सूरदास की भाषा ब्रज भाषा है, जिसमें सहज माधुर्य है, लाक्षणिकता और व्यंजकता की विशेषताएँ हैं। तो इस प्रकार प्रस्तुत पद में श्री कृष्ण उद्धव को गोपियों के पास इस प्रकार भेजते हैं कि वह ब्रज में जाकर गोपियों की विरह दशा को देखें और गोपियाँ किस प्रकार इनके प्रश्नों का उत्तर देती हैं और किस प्रकार यह वहाँ से पराजित होकर आएँगे, यही सोचकर, अर्थात ज्ञान पर भक्ति की किस प्रकार से विजय होगी, यही सोचकर कृष्ण अपने सखा उद्धव को ब्रज में भेज देते हैं। ब्रज ही देहु पठाई, अर्थात भेज देते हैं। उसके बाद पद संख्या सोलह है, जिसमें उद्धव गोपी संवाद, उधो हम आजु भई बड़ भागी, जिन अखियन तुम श्याम बिलोके ते अखियाँ हम लागी। जैसे सुमन बास ले आवत पवन मधुप अन, अनुरागी। अति आनंद होत है तैसे अंग अंग सुख रागी। जो दर्पण में दर्श देखियत दृष्टि परम रुचि लागी। तैसे सूर मिले हरि हमको बिरह व्यथा तन त्यागी। यह सोलहवां पद है। उद्धव गोपी संवाद होता है। प्रस्तुत पद सूरदास वाले पाठ से लिया गया है। कृष्ण के मथुरा चले जाने से गोपियाँ कृष्ण के संदेश की प्रतीक्षा करती थीं। इसी बीच कृष्ण द्वारा भेजे गए उद्धव आ गए। उन्हें देखकर गोपियों ने जो कुछ कहा, यहाँ उसी का वर्णन है। गोपियों ने उद्धव से कहा कि उद्धव, हम आज आपको अपने समक्ष देखकर स्वयं को बहुत भाग्यशाली अनुभव कर रही हैं। उदो हम आज भई बड़ भागी, अत्यंत सौभाग्यशाली अनुभव कर रही हैं आपको सामने देखकर प्रत्यक्ष रूप में। जिन अखियन तुम श्याम बिलोके ते अखियाँ हम लागी। जिन आँखों से आपने कृष्ण को देखा है, उन आँखों को हम देख पा रही हैं। इसके माध्यम के माध्यम से उनकी विरह दशा का भी उल्लेख कवि करना चाहते हैं कि वह कितनी व्यथित हैं, कितनी दुखी हैं। कृष्ण के मथुरा चले जाने पर ब्रज में वह कितनी व्यथित होती हैं, दुखी होती हैं, तो वह उद्धव से कहती हैं कि आपकी जिन आँखों ने कृष्ण को देखा है, उन आँखों को हम आज देख पा रही हैं। जैसे सुमन बास ले आवत पवन मधुप अनुरागी, जिस प्रकार फूल की सुगंध को लाने वाली हवा पर भौरे का अनुराग होता है।
उसी प्रकार आपको देखकर हमें अत्यंत आनंद का अनुभव हो रहा है। अति आनंद होत हैं तैसे अंग अंग सुख रागी। उसी प्रकार आपको देखकर हमें अत्यंत आनंद का अनुभव हो रहा है और हमारा अंग अंग सुख पा रहा है। ज्यों दर्पण में दरस देखियत, दृष्टि परम रुचि लागी। तैसे सूर मिले हरि हमको बिरह व्यथा तन त्यागी। दर्पण में दृष्टि से प्रतिबिंब देखकर जिस प्रकार अच्छा लगता है, अपनी प्रतिछाया को कांच में देखने पर, दर्पण में देखकर जिस प्रकार से अच्छा लगता है, वैसे ही हमें सुख का अनुभव हो रहा है। जो दर्पण में दरस देखियत दृष्टि परम रुचि लागी, वैसे ही हमें सुख का अनुभव हो रहा है, क्योंकि हमें तो आपके रूप में मानो कृष्ण ही मिल गए हैं। तैसे सूर मिले हरि हमको। हरि अर्थात ईश्वर, हमारे आराध्य, हमारे प्रियतम, हमारे स्वामी श्री कृष्ण मानो हमें आपके रूप में प्राप्त हो गए हैं और शरीर से उनके विरह की व्यथा कुछ समय के लिए दूर हो गई है। अर्थात कहने का अभिप्राय यह है कि कवि, महाकवि सूरदास इसके माध्यम से यह व्यक्त करना चाहते हैं कि उद्धव को देखकर गोपियों के हृदय में, उनके मन में क्या प्रतिक्रिया होती है और वह किस प्रकार उद्धव से कहती हैं कि आपको देखकर हमें ऐसा प्रतीत होता है कि मानो हमने कृष्ण को प्राप्त कर लिया है, उनको पा लिया है, इसलिए हमारे शरीर से जो विरह व्यथा है वो कुछ समय के लिए दूर हो गई है। यहाँ कृष्ण के प्रतिनिधि उद्धव को अपने समक्ष पाकर गोपियों पर जो प्रतिक्रिया हुई उसका वर्णन किया गया है। वर्णन में मनोवैज्ञानिकता है, स्वाभाविकता है। इसमें गोपियों का कृष्ण के प्रति अतिशय लगाव व्यंजित हुआ है। कवि की कल्पना शक्ति द्रष्टव्य है। यहाँ उदाहरण एवं अनुप्रास अलंकार हैं और पदमैत्री है तथा चित्रात्मकता की विशेषताएँ भी प्रस्तुत पद में देखी जा सकती हैं।
उसके बाद आता है सत्तरवां पद, जिसका पहले हम वाचन करेंगे। वही उद्धव गोपी संदेश शीर्षक चल रहा है। उद्धव गोपियों को ज्ञान का उपदेश देने के लिए आए हैं, लेकिन गोपियाँ किसी भी प्रकार से उनके ज्ञान के उपदेश को मानने के लिए तैयार नहीं हैं। ऊधो मन न भय दस बीस, एक हुतो सो गयो श्याम संग को अवराधे ईस। इंद्री शिथिल भई केशव बिनु ज्यो देही बिनु शीस। आशा लागी रहती तन श्वासा जीवहि कोट बरीस। तुम तो सखा श्याम सुंदर के सकल जोग के ईस। सूर हमारे नंद नंदन बिनु और नहीं जगदीश। यह सत्तरवां पद है। प्रस्तुत पंक्तियाँ सूरदास वाले पाठ से ली गई हैं। कृष्ण द्वारा ब्रज भेजे गए उद्धव ने गोपियों को निराकार की उपासना का उपदेश देना शुरू कर दिया। कृष्ण की अनन्य भक्त गोपियों ने उद्धव के सामने निराकार की उपासना न करने की अपनी विवशता दर्शाई। इस पद में उसी का वर्णन किया गया है। गोपियाँ उद्धव से कहती हैं कि हे उद्धव, ऊधो, मन न भय दस बीस, हमारे पास दस बीस मन तो है नहीं, और इस बात का हमें दुख भी है। एक हुतो सो गयो श्याम संग को अवराधे ईस, मन तो एक ही था और वह कृष्ण के साथ चला गया। कहाँ पर चला गया? मथुरा में चला गया। और उद्धव आए हैं ब्रज में गोपियों को उपदेश देने के लिए। तो उद्धव से गोपियाँ कहती हैं कि यह बड़ी विडंबना है कि हमारे पास दस बीस मन नहीं है। यदि दस बीस मन होते तो हम एक आध मन से आपके ब्रह्म अर्थात निर्गुण निराकार की भी उपासना कर लेते। हमारे पास तो एक ही मन था, वह कृष्ण के साथ चला गया। अब हम किस मन से आपके द्वारा बतलाए गए निराकार ब्रह्म की आराधना करें? इंद्री शिथिल भई केशव बिनु ज्यो देही बिनु शीस। कृष्ण के बिना हमारी तो इंद्रियाँ भी अशक्त, कमजोर हो गई हैं। हमारी स्थिति ऐसी बनी हुई है जैसे बिना सिर के शरीर की होती है। ज्यों देही बिनु शीस, देह अर्थात शरीर की जो स्थिति बिना मस्तक के होती है, वैसी ही स्थिति हमारी अभी बनी हुई है।
आशा लाग रहती तन श्वासा जीवही कोट बरीस। हमारे शरीर में जो श्वासें चल रही हैं, वे इस आशा में चल रही हैं कि शायद कृष्ण कभी लौटकर हमें दर्शन देंगे। इसी आशा में हम करोड़ों वर्षों तक जीवित रहने की कामना करती हैं। हे उद्धव, तुम तो सखा श्याम सुंदर के सकल जोग के ईस। हे उद्धव, आप तो श्याम सुंदर कृष्ण के सखा ठहरे। सखा अर्थात मित्र और समस्त योग के जानकार भी। योग अर्थात तपस्या, ज्ञान के जानकार भी हो। सकल योग के ईस, अतः आप तो चमत्कार भी कर सकते हो, सब कुछ जानते हो, क्योंकि आप संपूर्ण योग के ईश्वर हो, स्वामी हो। तुम तो सखा श्याम सुंदर के सकल जोग के ईस। आप हमारी स्थिति को भी जानते होंगे। सूर हमारे नंद नंदन बिनु और नहीं जगदीश। हम कहना यही चाहती हैं कि नंद के नंदन कृष्ण के बिना हमारे और कोई स्वामी नहीं है। प्रस्तुत पद में गोपियों ने शिष्ट ढंग से, शालीनता से अपनी व्यवस्था का उल्लेख कर निराकार ब्रह्म की उपासना न करने की अपनी बात स्पष्ट कर दी है। गोपियों का भाव यह रहा है कि आपसे अधिक क्या कहें। आप योग शास्त्र के पंडित हैं, महाज्ञानी हैं। आपके सामने अधिक कुछ कहना छोटे मुँह बड़ी बात होगी। व्यंजना शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ है, सांकेतिकता है। अभिधा, लक्षणा, व्यंजना तीन प्रकार की शब्द शक्तियाँ होती हैं। यहाँ पर व्यंजना शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ है। भाषा में आत्मीयता है और वह कथ्य के अनुरूप है। गोपियों का कथन उनकी तर्क क्षमता का द्योतक है। भाषा में माधुर्य गुण है। ओज, प्रसाद और माधुर्य तीन तरह के गुण होते हैं, तो प्रस्तुत पद में माधुर्य गुण का प्रयोग किया गया है। इस कथन में यह व्यंजना भी है कि आप यदि योग वेत्ता हो तो पहले हमें कृष्ण से मिलाकर तो दिखाओ। अर्थात आप हमें निर्गुण निराकार ब्रह्म का उपदेश देने के लिए आए हैं, लेकिन हम कदापि अपने आराध्य श्री कृष्ण को विस्मृत नहीं कर सकती और उनके स्थान पर आपके निर्गुण निराकार ब्रह्म को नहीं अपना सकती। तो विद्यार्थियों, आज का व्याख्यान इन तीन पदों से संबंधित था, पंद्रह, सोलह एवं सत्रह, जो कि उद्धव संदेश और उसके अंतर्गत उद्धव और गोपी का जो संवाद होता है उससे संबंधित था। इसके बाद का व्याख्यान अगले वीडियो में प्रसारित किया जाएगा।